संदेश, सुरक्षित बहनें सुरक्षित देश। jan kalyan manch sakinaka पूरे sakinaka क्षेत्र में जन क्रांति लाने के लिए कल raksha bandhan है और raksha bandhan पर यहाँ की बेटियों बहनों की सुरक्षा के लिए यहाँ के क्षेत्रीय लोगों के दिल में बहनों के प्रति सम्मान, बहनों के प्रति इज्जत ला, लाने के उद्देश्य से आप सभी के सामने एक rally के माध्यम से लेकर आए हैं jan kalyan manch, जिनका उद्देश्य है यहाँ क्षेत्र की जो बहनें हैं raksha bandhan का त्यौहार अच्छी तरह से मना सके, पुरुषों के हृदय में उनके प्रति जो मानसिकता है उसको बदला दी है। इन लड़कियों ये लड़कियां जो किसी की माते माताएं हैं, किसी की बहनें हैं, किसी की बेटियां हैं, इन लड़कियों के प्रति लोगों का नजरिया बदलना चाहिए। इसी उद्देश्य के साथ हमारे साथ हैं jan kalyan manch के अध्यक्ष मिथिलेश पांडे जी। आइए हम उनसे पूछते हैं कि उनके इस rally का उद्देश्य क्या है। मिथिलेश सर, Navprabhat Times में आपका स्वागत है। आप लोगों ने अपने jan kalyan manch के माध्यम से एक rally sakinaka में रखी है और आप लोग इस rally के माध्यम से कहां कहां और कौन से क्षेत्र कवर करने वाले हैं, कृपया हमारे दर्शकों को बताएंगे।
देखिए, ये एक हमारे क्षेत्र में आ, पहली बार शायद हम लोग करने जा रहे हैं, क्योंकि हर घर में बेटी होती है, हर घर में बहन होती है, हर घर में माँ होती है और औरतों के अलग अलग रूप होते हैं, लेकिन उनको चाहे घर में हो चाहे बाहर में हो, हमें उनको उतना रिस्पेक्ट नहीं मिलता है जितने वो हकदार हैं। वो भी भारत के पॉपुलेशन के पचास परसेंट पॉपुलेशन को प्रेजेंट करते हैं, तो उनको भी वो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए, वो मिलनी चाहिए। तमाम ये न्यूज आती है, तमाम लोगों को देखने में हमेशा आता है कि लड़की जा रही है, कोई उन पर कमेंट करते हैं, कोई उनको हरासमेंट करते हैं, तमाम बातें रहती हैं। तो ये सबको ध्यान में रखते हुए हमने एक कोशिश करने की कोशिश की है, एक प्रेजेंटेशन करने की कोशिश की है कि हर घर में माँ होती है, हर घर में बहन होती है, जैसे दूसरे की बहन होती है वैसे अपनी भी बहन होती है। तो उनको उनको भी इंसान समझा जाए, उनको भी अपने समाज के, अपने सोसाइटी का हिस्सा समझा जाए और उनको भी वो रिस्पेक्ट दिया जाए जो हर बहन को, हर माँ को, हर इंसान को मिलना चाहिए। और संजोग से कल raksha bandhan है, तो मैं समझता हूँ कि हमारी बहनों के लिए, हमारी बेटियों के लिए raksha bandhan का इससे अच्छा उपहार और कुछ नहीं हो सकता कि उनके सम्मान में, उनके रिस्पेक्ट में दो कदम चला जाए और जन जागृति फैलाने की कोशिश की जाए कि वो भी इंसान है, वो भी रिस्पेक्ट के हकदार है और उनको हक, हक मिलना चाहिए। ये उद्देश्य लेके बहनों को आत्मसम्मान, उनको सम्मान दिलाने की हमारी कोशिश है।
तो आप लोगों ने देखा कि jan kalyan manch के अध्यक्ष मिथिलेश पांडे जी, उनका कहना है कि औरतों का सम्मान होना चाहिए, महिलाओं का सम्मान होना चाहिए, स्त्रियों का सम्मान होना चाहिए और इसके लिए जन जागृति लाना ही उनके इस rally का उद्देश्य है। आइए हम यहाँ लोगों से और पूछते हैं कि उस rally के द्वारा वे कौन सा संदेश देना चाहते हैं। हमारे साथ है रंजन शुक्ला, जो कि इस मंच के बहुत ही एक्टिव सदस्य हैं। आइए पूछते हैं कि उनके इस rally के द्वारा वे लोगों के बीच में किस प्रकार की जन जागृति लाना चाहते हैं।
हम लोग बहनों को बहनों को तोहफा दे रहे हैं raksha bandhan पे।
हम सब माँ बहनों की रक्षा करने के लिए rally निकाले हैं। हम सब लोगों ने इसलिए सब किया कि हर माँ बहन बेटी हिफाजत से रहे, हर माँ बहन बेटी की हिफाजत रहे, सुरक्षित रहे। माँ बहन बेटी का भी हक है इस हिंदुस्तान में। हर लोग अपनी माँ बहन बेटी की हिफाजत करें, उनके रोड पे चलते हुए हर कोई छेड़ता रहता है, उनका भी उनका भी जीने का इस एरिया में हक है। वो लोग भी, उन लोग को हम सम्मान देते हैं, raksha bandhan के तौर पर खुशी देते हैं कि वो भी आज से सही से रहेंगे, सही से जिएंगे। इससे कोशिश करने के लिए, हम सुरक्षित रहने के लिए, उन लोग की हिफाजत करने के लिए हमने rally निकाले हैं। आप सब हमारा साथ दें। जय हिंद, जय भारत।
आज यंग लड़के जो हमारी आज की पीढ़ी है, इनके बारे में मैं बहुत ही बहुत खुश हुआ उनको देख के। हमारे राहुल जी ने इतना फ़ोन करके और कमलेश जी ने, पांडे जी अध्यक्ष हैं यहाँ के, इनका मैं संदेश इतना अच्छा संदेश देना चाहता हूँ। और आगे भी आगे जितने लोग भी हैं हमारी बहनों के बारे में, सुरक्षा के बारे में जितना भी कदम हो सके उठाने की कोशिश करें। ये इतना बोल के मैं धन्यवाद करता हूँ।
मैं राहुल यादव, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ जितने लोग हैं हमारी बहनों को तकलीफ ना दे। ये ये rally के बाद सबको ये हो जाए कि हाँ हम, हम बहनों को भी आगे बढ़ने का मौका दें।
तो आप लोगों ने देखा कि यहाँ के जो भी युवान हैं, यहाँ के अध्यक्ष और आसपास के जो समाज सेवक हैं, वे चाहते हैं कि इस rally के माध्यम से लोगों के बीच एक संदेश जाए और यहाँ की बहनों, माताओं और स्त्रियों को सम्मान मिल सके। तो आइए देखते हैं यह rally, इस rally का क्या कमाल होता है, इस rally का क्या प्रभाव होता है और इस rally के, के बाद लोगों में कितनी जनजागृति आती है।
Cameraman Rahul के साथ Indra Kumar Vishwakarma, Navprabhat Times dot com.